नमस्कार डीपी के न्यूज में आप सभी का स्वागत है मैं आपके साथ आरवी पंजाबी सिंगर सिद्धु मोसे वाला की मोत के गम से लोग अभी उबरे ही नहीं कि बॉलिवुड के जाने माने सिंगर केके यानी कृष्ट कुमार के निदन की खबर आ गई एक बर फिर से लोगों की आखे नम हो गई है केके ने कॉल करता के एक लाइफ कॉंसर्ट के बाद अंदिम सांस ली हाला कि कुछ रिपोर्ट्स में यह भी का जा रहा है कि उनके सर में चोड़ थी पुलिस ने अन्रैचुरल डेथ का केस दर्च कर लिया है कॉंसर्ट की सीसी टीवी फुटेज की भी जाच की जाएगी सिंगर का पोस्ट मार्टम उनके परिवार की सहमेति के बाद किया जाएगा पुलिस के अनुसार पोस्ट मार्टम की विवस्ता कोलकता के SSKM अस्पिताल में की जा रही है कुछ रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि केके के सर में चोट की निशान मिले है इस बीच एक चशमदीद ने दावा किया है कि केके की मौत की वज़े से Organizers का mismanagement था सोशल मिडिया की पोस्ट में चशमदीद ने लिखा बंद आडिटोरियम में भीड बहुत थी और एसी कम काम नहीं कर रहा था केके ने एक दिन पहले भी एसी को लेकर शिकायत कर चुके थे ये मौत नॉर्मल नहीं है PM मोदी ने जताया शोक, PM मोदी ने केके के निधन पर दुख जताया PM ने कहा केके के निधन से मैं दुखी हूँ, उनके गानों से हर उम्र के लोग जुड़े हुए है वो अपने गानों के जरिये हमारे दिल में हमेशन जिन्दा रहेंगे इश्वर उनके परिवार को शक्ती दे राश्वरती रामनात कोविन ने भी केके के निधन पर शोक जताया केके के निधन से बॉलवर्ड इंडरिस्ट्री का दुख का माहौल बना है अभिनेता अक्षे कुमार, सिंगर अर्मान मलिक, अभिनेतरी, सोनल चोहान और मुन्मन दत्ता समित कई हस्तियों ने उनके निधन पर दुख जताया